हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं single phase Submersible के बारे में, मतलब घरेलू Submersible के बारे में। दोस्तों सबसे पहली प्रॉब्लम क्या आती है कि हमारा समर पानी कम दे रहा है या हमारा समर पानी बिल्कुल नहीं दे रहा है। तो दोस्तों ऐसा क्या कारण हो जाता है जिससे कि हमारा समर पंप पानी देना कम कर देता है या बिल्कुल ही बंद कर देता है। तो इसका मतलब दोस्तों ये होता है कि हमारी इस मोटर में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपकी मोटर चल रही है और पानी नहीं दे रही है तो सिर्फ आपके इस पंखे में प्रॉब्लम है। तो इसको किस तरह रिपेयर करना है दोस्तों, कम पानी दे रहा है या बिल्कुल नहीं दे रहा है, तो किस तरह रिपेयर करेंगे हम आपको बताते हैं। तो सबसे पहले कुछ भाई हमारे क्या है, यहाँ पर से इसको ओपन करते हैं, मतलब यहाँ से खोल लेते हैं, जिसके कारण उनको प्रॉब्लम ये आती है कि इसमें पंखे में और ओपन कर रहे हैं मोटर को, तो ऐसा आप बिल्कुल भी ना करें, इससे आपका टाइम और मेहनत ज़्यादा लगती है। तो आपको क्या करना है, आपको सिर्फ पंखा ओपन करना है। पंखा ओपन करने के लिए आपको यहाँ पर दोनों साइड, चारों साइड आपको बोल्ट दिए होते हैं, यहाँ से आप ओपन कर लीजिए कुछ इस तरह से। इसको दोस्तों हमने ऑलरेडी ओपन कर लिया है ताकि हमारी वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। तो इसको ओपन करने के बाद में ये वाला बोल्ट हम यहाँ से निकाल लेंगे इस तरह और निकाल कर रख देंगे। उसके बाद में हमको ये ऊपर की तरफ से नीचे पकड़ लेना और ये ऊपर पकड़ना और इसको हिलाते हुए ऊपर की ओर धीरे धीरे इस तरह से आपको निकाल लेना है। तो दोस्तों हमारा पंप ओपन हो चुका है। तो कुछ भाई यहाँ से खोलते हैं, तो इसको खोलने की क्या ज़रूरत है जब हमारा काम इसमें है, तो यहाँ पर खोलना है। और उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों ऊपर ये एलेंकी बोल्ट लगा हुआ होता है जो कि इस एलेंकी से खुलता है। तो इसमें हम इसको लगाकर इसको भी ओपन कर लेंगे दोस्तों कुछ इस तरह से। इसको भी ओपन करने के बाद में हम इसको भी निकाल लेते हैं। इसको हमने खोल लिया है दोस्तों, और ये ऊपर से आपका एक वार्सल पड़ा होता है पीतल का, ये सब हम नीचे रख देते हैं। उसके बाद में हम इसको निकालना शुरू करते हैं। तो दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखें कि इसमें सारी डिब्बियाँ ब्लैक कलर की, मतलब काले कलर की हैं, लेकिन आपकी एक ये ऑरेंज कलर की है। ऐसा क्यों है? क्योंकि ये दोस्तों सबसे डिफरेंट डिब्बी है, मतलब ये सबसे अलग काम करती है, आपके पानी को सबसे ज़्यादा ये रोकती है क्योंकि ये आपके निचले भाग में होती है। तो इसको हम इस तरह से निकाल लेंगे आराम से। और निकालने के बाद में दोस्तों देख सकते हैं ये हमारी सबसे स्पेशल डिब्बी और ये सबसे स्पेशल इम्पेलर होता है, और इसके ऊपर ये एक स्लिप लगी हुई होती है। इसको हम नीचे रख देंगे और इस सबसे पहले हम इस वाले पंखे की पत्ती को निकालेंगे। आप देख सकते हैं ये इसी के कलर की है, क्यों? क्योंकि ये सबसे ऊपर दोस्तों लगती है और इसमें आपका एक बुश लगा हुआ होता है। तो इसको हम नीचे रखेंगे और धीरे धीरे करके ये सारे पंखे हम खोल लेंगे। तो क्या करना है आपको, जो पंखा आपको निकालना है उसके नीचे वाला आपको इस तरह से पकड़ लेना है और इसको हिलाते हुए आसानी से निकाल लेना है। आप देख सकते हैं कितनी आसानी से निकल चुका है। उसके बाद में हम इसके पंखे को भी निकाल लेंगे इस तरह से। और निकालने के बाद में दोस्तों ये आप अलग रखते रहिए इस तरह, ये सब अलग रखेंगे और धीरे धीरे करके हम ये सारे इम्पेलर निकाल लेंगे। इसको भी हमने निकाल लिया है। और दोस्तों निकालते समय एक चीज़ आप ये भी ध्यान रखें कि आप सारी डिब्बियों को चेक करते रहें कि कोई भी हमारा ये इम्पेलर या डिब्बी टूटी हुई तो नहीं है, क्योंकि अगर आपकी डिब्बी में ज़रा सी भी चिटक या टूट होगी तो आपका पानी कम देगी। क्यों? क्योंकि इसमें जब ये पंखा अंदर राउंड करता है, पानी को उठाता है, क्योंकि पानी को बहुत ऊपर उठाने में दोस्तों ताकत लगती है इसकी, तो ऊपर उठाता है तो पानी ये पंखा ऊपर की ओर उठाता है, लेकिन पानी का जो साइड से रोकती है, ये साइड से रोकती है पानी को इधर उधर भागने से, तभी ये पानी ऊपर जाता है। और अगर आपकी ज़रा सी भी डिब्बी चिटकी होगी तो इसका प्रेशर बाहर निकल जाएगा, पानी लीक करेगा, जिसके कारण से वो अंदर ही रह जाएगा और आपकी समर को जला भी सकता है और आपका पानी भी कम देगा। तो चिटकी हुई डिब्बी ज़रूर चेक करें, क्योंकि दोबारा अगर आप उसको उसी में फिर से डाल देते हैं, ध्यान नहीं देते हैं, तो आपको फिर से समर पूरी खोलनी पड़ सकती है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें आप। तो इनको हम फटाफट दोस्तों निकाल लेते हैं यहाँ से। इस तरह से हम जल्दी जल्दी करके इनको निकालते हैं। उसके बाद में इन्हें हम एक कपड़े की मदद से साफ़ कर लेंगे और साफ़ करने के बाद में तब हम इसको फिर से बारी बारी से बांधना बताएंगे दोस्तों। तो इसको हम निकाल लेते हैं फटाफट। और दोस्तों आप देख सकते हैं नीचे हमने सारी डिब्बियाँ निकाल ली है। और ये सारी डिब्बियाँ निकालने के बाद में एक लास्ट डिब्बी ये वाली जो इसमें लगी हुई रह गई है दोस्तों, इसको नहीं निकालना, इसको इसी में लगी रहने देना है। लेकिन आपको सिर्फ घुमा कर चेक कर लेना है समर को कि कहीं ये डिब्बी चूटी चिटकी तो नहीं है। इतना करने के बाद में आपको इसको इसी में छोड़ देना है। और ऊपर आपको ये जो सरिया दिख रहा है इसको दोस्तों राड, धुरा कुछ भी बोल सकते हैं, सब अपनी अपनी भाषा में अलग अलग बोलते हैं। इसको भी हम निकाल लेंगे इस तरह से। आप देख सकते हैं इसको भी हमने निकाल लिया है और इसका काम दोस्तों समाप्त होता है। समर को हम साइड में हटा देंगे और उसके बाद में हम सारी डिब्बियों को साफ़ करके फिर से इसको सेट करेंगे और चेंज करेंगे जो भी डिब्बी हमारी टूटी हुई होगी, जिसके कारण हमारा समर पानी कम दे रहा है। उसके बाद में दोस्तों हम फिर से इसको बांधना शुरू कर देंगे। तो हम रॉड तो हम राड को कुछ इस तरह से साफ़ कर लेंगे दोस्तों। और साफ़ करने के बाद में हमें फिर से ये आप देख सकते हैं फसान बना हुआ होता है जो कि हमारे मोटर को, मोटर के रूटर को रन कराता है। तो उसी तरह से हम इसको फंसा देंगे। अब ये मोटर की रूटरी के साथ में ही रोटेट होगा, मतलब घूमेगा। अब हमें क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले हम इसमें फिर से ये डिब्बियाँ लगाना शुरू करते हैं। तो दोस्तों रॉड को हमने लगा लिया है। उसके बाद में हम इस इम्पेलर को उठा लेंगे और इम्पेलर को हम कुछ इस तरह से फंसाएंगे इसी रूटरी में। इस तरह से इसको हम यहाँ पर बिठा देंगे। और बिठाने के बाद में दोस्तों यहाँ पर ध्यान देने योग्य क्या है कि हम इसको पकड़ेंगे और इस तरह से घुमाएंगे, देखते हैं हमारी रोटरी घूम रही है। तो दोस्तों बिल्कुल सही घूम रही है। अगर इसमें ज़रा सी भी करकराहट, मतलब बालू जैसी या मिट्टी जैसी करकराहट हो या मतलब नीचे रगड़ रही हो, कहने का मतलब ये घिस रही हो, तो आप इसमें एक सिम की जगह छोड़ें, एक सिम जो मोबाइल में पड़ता है उतनी जगह छोड़ें। मतलब ये आप देख सकते हैं एक वार्सल निकलता है इसी में और ये अलग से भी आता है। तो हमें क्या करना है, इस डिब्बी को यहाँ से निकाल लेना है। इसको हम यहाँ से निकाल लेंगे इम्पेलर को और इसको पहले लगाएंगे, ये नीचे चली गई। उसके बाद में हम फिर से इसको उसी तरह बिठा देंगे।
इस तरह। अब आप देख सकते हैं हमारी डिब्बी कुछ ऊपर आ गई है और अच्छे से घूम रही है। उसके बाद में हम इस डिब्बी को ऊपर से लगा देंगे इम्पेलर को बंद करने के लिए। इसको हम इस तरह से लगा देंगे और आराम से इसको सेट कर देंगे इस तरह। बहुत ठीक। उसके बाद में दोस्तों हम इसको लगाते हैं, इसी तरह से हम साफ़ कर करके सभी लगा लेंगे। तो इसको भी हम इसी तरह से रखेंगे और इसको लगा देंगे। रुको थोड़ा। तो दोस्तों हमने इम्पेलर को बिठा लिया है, उसके बाद में इस डिब्बी को हम इसी तरह लगा देंगे और इसको आराम से सेट कर देंगे। और सेट करते समय दोस्तों ध्यान रहे इसमें ज़रा सी भी गैपिंग नहीं होनी चाहिए एक सिम से ज़्यादा, क्योंकि ऐसा होने पर आपकी जो ये डिब्बी होगी ये लीक करेगी पानी, जिससे कि आपका समर पानी कम देगा। उसके बाद में दोस्तों फिर से हम इसको उठाएंगे और इसको हम यहाँ से इस तरह लगा देंगे कुछ, इसको भी बिठा देंगे। और बिठाने के बाद में इस डिब्बी को बिठाएंगे। डिब्बी दोस्तों ये हमारा टूटा हुआ है, इसको हम क्या करेंगे दोस्तों, इसे चेंज कर लेते हैं। हमारे पास और भी डिब्बियाँ हैं, आप देख सकते हैं दोस्तों। हम इसका रिपेयर का काम करते हैं तो हमारे पास और भी डिब्बियाँ हैं। तो इस वाली को हम हटाकर इस साबुत डिब्बी को हम लगा देंगे इस पर। रुको। उसके बाद में दोस्तों हम ये चौथा इम्पेलर डाल रहे हैं, इसको भी डाल देंगे, उसके देखते हैं और इसको घुमाकर चेक करते रहेंगे कि हमारा ये अच्छे से वर्क कर रहा है या नहीं। ये बेहतरीन वर्क कर रहा है दोस्तों। इसके ऊपर अब हम डिब्बी को लगा देंगे। और ये सारी चीज़ें आपको ढंग से साफ़ कर लेनी है, क्योंकि अगर इसमें बालू रह जाती है दोस्तों तो आपकी बालू भी काफ़ी प्रॉब्लम कर सकती है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें, इनको लगाते समय इन पर धूल मिट्टी बालू नहीं होनी चाहिए और आपस में इनकी रगड़ भी नहीं होनी चाहिए। और बिठाते समय आपको ये भी ध्यान रखना है कि ये जो फांस होती है इसी के सामने आए, नहीं तो आपको लगाने में प्रॉब्लम होगी, ये बराबर नहीं बैठेगी, आप चाहे कुछ भी करें ये बराबर नहीं जाएगी। और इसको जब आप रोटेट करके डालेंगे इस तरह घुमा के तो ये अपने आप बैठ जाएगी। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें। उसके बाद में इस डिब्बी को जब हम यहाँ से डालेंगे तो इसको भी आराम से इस तरह कर लेंगे कि सारी डिब्बियाँ हमारी आपस में घूम रही हैं, ये ध्यान रखना है। उसके बाद में फिर से हम इसको भी लेंगे, इसको लेने के बाद में उसी तरह हम इसे भी बिठा देंगे। तो सारी डिब्बियों को दोस्तों हमको कुछ इस तरह से करके बिठा लेना है। हमारी ये लास्ट डिब्बी बची हुई है, इसके बाद में हमारी वो डिब्बी पड़ेगी स्पेशल वाली, जो कि हमने पहले ही आपको बताई थी, मतलब सबसे ऊपर की डिब्बी, वो वाली हमारी बची हुई है इसके बाद में, तो उसको भी हम लगा लेंगे।
उसके बाद लेंगे।
दोस्तों फाइनल हमारा ये लास्ट में बचा हुआ है, इसको अब हम लगा देंगे। ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसको हम इस तरह से पकड़ेंगे और इस पर इस तरह से बिठा देंगे। और बिठाने के बाद में ये दोस्तों लास्ट डिब्बी बंद करते समय आप एक चीज़ का ध्यान रखें कि ये जितने भी इम्पेलर हमने लगाए हैं और डिब्बियाँ चढ़ाई हुई हैं, इन सारे इम्पेलर और डिब्बियों को एक बार हम ढंग से रोटेट करके देख लेंगे, मतलब घुमाकर इस तरह इस तरह से चेक करेंगे कि रॉड के साथ में हमारे सारे ढंग से घूम रहे हैं, किसी में रगड़ तो नहीं। इस तरह से हम सभी हिलाकर चेक करेंगे।
इसको
लास्ट में डालकर ये डिब्बी बंद करने से पहले आप इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। ये दोस्तों जो हमने सिम के बारे में बताया था, मतलब वार्सल होता है सिम के बराबर पतला, सबसे पहले हम इसको डाल लेंगे। तो ये सिम बिठाने के बाद में दोस्तों इस स्लिप को हम इस तरह से बिठाएंगे और बिठाने के बाद में अब हम दोस्तों इसको कुछ इस तरह से क्लोज करेंगे। आप देख सकते हैं इसको हम यहाँ पर रखेंगे और रखने के बाद में दोस्तों इसके बोल्ट से हम इसको कस देंगे। और दोस्तों कसते समय भी आप खास ध्यान रखें, यह बहुत ढंग से कसा हुआ होना चाहिए, ढीला बिल्कुल भी ना छोड़ें, नहीं तो आपके इम्पेलर में गैपिंग बन जाएगी, जिससे कि आपका पानी कम देगा समर और फिर वही प्रॉब्लम आएगी। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें, तो इसको ढंग से ज़रूर कस लें। इस तरह से इसको कस लेंगे हम। तो ये हमारा कस चुका है। अब आप देख रहे हैं ये हमारा मोटर के साथ में घूम रहा है। आप नीचे भी देख सकते हैं यहाँ पर ये हमारा साथ में रोटेट हो रहा है, मतलब पंखा और ये मोटर का जो अंदर होता है इम्पेलर रूटरी साथ ही में रोटेट हो रही है। तो इस तरह चेक करने के बाद में और ऊपर यह कस भी गया। उसके बाद में हम इस डिब्बी को इस तरह से बिठा देंगे। यहाँ सभी घूम रहे हैं अच्छे से। बिठाने के बाद में अब हम इसको भी कस लेंगे। कसने के बाद में दोस्तों ये हमारा रेडी है क्लोज होने के लिए, तो इसको हम बंद कर लेते हैं। तो फिर से हम इसका कवर उठाएंगे पंखे का और इसको हम इस तरह से डालेंगे। लेकिन डालते समय दोस्तों एक चीज़ का खास ध्यान रखें कि इसके जो चारों कट होते हैं ये सामने ही आने चाहिए, क्योंकि इसको पेंच लगाना है, इधर उधर हो जाएगा तो प्रॉब्लम होगी। तो इसको सीधा हम वहीं पर इस तरह से बिठा लेंगे, बिल्कुल सामने इस तरह से बिठा लेंगे। और बिठाने के बाद में अब हम इसको फिर उसी पेंच की मदद से कस लेंगे। इसको हम नीचे से इस तरह लगाएंगे और लगाने के बाद में इसको हम बोल्ट को यहाँ पर बिठा देंगे और बिठाने के बाद में हम इसको कस देंगे। रुको वीडियो। तो दोस्तों इसको हमने कस लिया है और कसने के बाद में आप ध्यान रखें कि आपके ये बोल्ट चारों तरफ जो लगे हुए होते हैं, ये ये जो बोल्ट लगे हुए होते हैं चारों तरफ, इनका आपको क्या ध्यान रखना है कि ये सारे बोल्ट बराबर कसे हुए हों। अगर कम ज़्यादा कसे हुए होंगे, जिधर ज़्यादा कसा होगा उधर को आपका ये हल्का तिरछा हो जाता है, जिससे कि आपका ये अंदर की रूटरी घूमने में प्रॉब्लम करती है, रगड़ खाती है साइड में। तो बराबर कसना है। उसके बाद में दोस्तों चलते चलते एक ख़ास बात और बता दें, बहुत से लोग हैं जिनका ये समर पानी कम देता है या फिर कतई नहीं देता है, तो वो सोचते हैं कि हमारा मोटर जल गया है या फिर हमारा ये पंखा ख़राब है। तो इन चीज़ों को चेक करने से आप पहले आपको क्या करना है, अपने स्टार्टर में से ही इस कैपेसिटर को चेक कर लेना है। इसे सेल भी कहते हैं दोस्तों अपनी अपनी भाषा में। तो इस कैपेसिटर को चेक कर लेना है, दूसरा लगा लेना है, नया लाकर उसी मॉडल का आपको लगा लेना है। चेक करना है कि कहीं इससे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि इससे भी कई बार प्रॉब्लम हो जाती है, लेकिन रिपेयरिंग के लिए आपका पंखा जाता है। तो इसको आपको पहले चेक कर लेना है, उसके बाद में इसको निकालना है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर करें।